अब हम लोग बात करेंगे सुख शांति के उपायों के बारे में। घर में, परिवार में सुख शांति, ऐश्वर्य, समृद्धि, वैभव का वातावरण कैसे बने, आज हम लोग इस विषय में कुछ छोटे-छोटे बहुत ही घरेलू नुस्खे, घरेलू टिप्स के बारे में जानकारी करेंगे। नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। मित्रों, आज हम लोग बात करेंगे 28 अक्टूबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2075 मास चल रहा है कार्तिक का, तिथि कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि है, रविवार का दिन है, नक्षत्र है रोहिणी, योग है परिघ और करण है बालव। और अगर व्रत पर्व और त्योहार की बात करते हैं तो रोहिणी व्रत आज मनाया जाना है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों को आज आपको सरकारी तंत्र से या अपने शत्रु पक्ष की तरफ से कुछ परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, जिसके चलते आपका दिमाग, आपका मूड थोड़ा सा आज खराब रहे, आज आप गुस्से में रहें, तो बहुत ही शांतचित्त आपको व्यवहार करना चाहिए। ओम हृष्टाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। मांसाहार का सेवन और प्रयोग करने से बचना चाहिए। वृषभ राशि, संतान व जीवन साथी पर अतिरिक्त धन खर्च करने की स्थिति आज आ सकती है। आज आप जीवन में कुछ नया अनुभव कर पाएंगे। ओम हरये नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी भी प्रकार के वाद विवाद में आप न पड़ें। मिथुन राशि, जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब हो सकता है। रुपए पैसे से जुड़े किसी भी मामले में आपको खुशखबरी मिले, ऐसे योग आपके लिए दिखाई देते हैं। ओम ज्ञानिने नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और आत्मविश्वास में कमी न होने दें। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए शिक्षा के क्षेत्र में उन्नति मिलेगी। व्यापार के मामले में आपने जो कुछ नए और बड़े निर्णय किए हैं वो बहुत ही लाभकारी हो सकते हैं। ओम षष्ठी कत्रे नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और यात्रा करने से बचें।
नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं। उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद।
सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए घरेलू खर्च में वृद्धि से चिंता बढ़ सकती है। खर्चों में कमी करना आपके लिए बहुत ही आवश्यक होगा। ऋण मोचक मंगल स्तोत्रम का पाठ करें और जल्दीबाजी में कोई बड़ा निर्णय आप इस दौरान न करें। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए मित्रों की ओर से तनाव मिल सकता है। परिवार की किसी बात को लेकर के आप काफ़ी समय से तनाव में थे, लेकिन आज वो तनाव थोड़ा सा दूर हो, ऐसे योग आपके लिए दिखाई देते हैं। अंगारक अष्टोत्तर शतनामावली का पाठ करना आपके लिए बहुत ही लाभकारी होगा। दूसरों के वाद विवाद में आप हस्तक्षेप न करें। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए आर्थिक लाभ की बहुत ही प्रबल संभावना दिखती है। आज आपको एकचित होकर के काम करना होगा। चंद्र अष्टोत्तर शतनामावली का पाठ करना आपके लिए कल्याणकारी होगा। क्रोध करने से आप बचें।
वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए भाग्य का सहयोग आपके साथ बना हुआ है। पैसे से जुड़ी हुई कोई अच्छी खबर आज आपको मिले जिसको पा करके मन प्रफुल्लित हो जाए, ऐसे योग आपके लिए बनते हैं। बुद्ध अष्टोत्तर शतनामावली का पाठ करें और पश्चिम मुख भोजन आप बिल्कुल भी न करें। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए व्यवसाय में बड़ा लाभ मिलने की संभावना दिख रही है। पुरानी बातों को छोड़ करके आज आगे बढ़ने का दिन है। शुक्र अष्टोत्तर शतनामावली का पाठ करें और अन्न का अनादर अपमान आप बिल्कुल भी न करें। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए बिगड़े हुए काम बनेंगे। छात्रों के लिए, विद्यार्थी वर्ग के लिए यह समय अच्छा कहा जा सकता है। आज आपके और आपके पार्टनर के बीच में कोई गलतफहमी हो जाए, ऐसे योग दिखते हैं। शनैश्चर स्त्रोतम का पाठ करें, वाद विवाद में आप बिल्कुल भी न पड़ें। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए घर में शुभ कार्य संपादित हो, ऐसे योग दिखते हैं। व्यापार व्यवसाय में मेहनत करने से सफलता मिलेगी। कोई नया बिजनेस आरंभ करने के लिए आज का दिन बहुत ही बेहतर है। शनैश्चर स्तवराज का पाठ करना आपके लिए कल्याणकारी होगा। दूसरों के कार्य में आप हस्तक्षेप बिल्कुल भी न करें। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार के लोगों का सहयोग प्राप्त होगा। रुपए पैसे को लेकर के आज आपको कुछ परेशानी आ सकती है, लेकिन प्रयासरत रहने से आपकी परेशानी जल्दी ही दूर होगी। द्वादश ज्योतिर्लिंग स्तोत्रम का पाठ करें और दक्षिण दिशा की ओर बैठ करके आप भोजन बिल्कुल भी न करें। तो मित्रों, ये तो बात रही आज की बारह राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। घर को मंदिर की संज्ञा दी गई है और घर के वातावरण का आपके आम जीवन और दिनचर्या पर अवश्य ही प्रभाव पड़ता है। ऐसे में यदि घर परिवार का वातावरण अनुकूल न हो तब वह प्रत्येक सदस्य के जीवन को प्रभावित करता है। यदि आपके घर में भी किसी कारण से सुख शांति नहीं हो पा रही, स्थापित नहीं हो पा रही है, तो आज जो उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूं, इन उपायों को अगर आप करेंगे तो आपको इससे फायदा अवश्य मिलेगा। सबसे पहला उपाय है, घर में सुबह सुबह कुछ देर के लिए ही सही लेकिन भजन अवश्य किया जाना चाहिए। भजन अगर आप खुद नहीं कर सकते हैं तो कैसेट या सीडी प्ले कर सकते हैं। घर में कभी भी झाड़ू को खड़ा करके न रखें, उसे पैर ना लगाएं और न ही उसके ऊपर से आपको जाना चाहिए, यानी उसको लांघना नहीं चाहिए, अन्यथा घर में कभी भी लक्ष्मी नहीं टिकती, स्थायी लक्ष्मी नहीं होती और बरकत नहीं रह जाती, घर से बरकत जो है वह चली जाती है। बिस्तर पर बैठ करके कभी भी कुछ खाना पीना नहीं चाहिए, ऐसा करने से बुरे सपने आते हैं, नींद जो है वो खराब हो जाती है। घर में जूते चप्पल इधर उधर बिखेर करके या उल्टे सीधे करके नहीं रखना चाहिए, इससे घर में अशांति उत्पन्न होती है। पूजा का समय, समय जो है वो सुबह सुबह छः से आठ के बीच का ही होना चाहिए। पूजा भूमि पर आसन बिछा करके बैठ करके पूर्व और उत्तर दिशा की ओर, इन दोनों में से पूर्व या तो ईस्ट या तो फिर उत्तर यानी नॉर्थ की तरफ फेस करके ही किया जाना चाहिए और नीचे बैठ करके इत्मीनान से आप करें। जब भी आप भोजन बनाएं तो पहली रोटी गाय के लिए और आखिरी रोटी जो है वो कुत्ते के लिए जरूर निकाली जानी चाहिए। पूजा घर में सदैव जल का एक कलश भर के भगवान के समक्ष रखा होना चाहिए।
धूप, दीप, आरती, पूजा जैसी पवित्रता से के प्रत्येक जो चीजें हैं इनको कभी भी फूंक मार करके मुंह से नहीं बुझाना चाहिए, क्योंकि ये अशुद्ध हो जाती हैं और अगर अग्नि अशुद्ध होती है तो फिर उससे घर में कलह क्लेश बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। मंदिर में धूप, अगरबत्ती और हवन कुंड आदि जो सामग्री है ये दक्षिण पूर्व के कोने में, जिसे आग्नेय कोण कहते हैं, वहां रखना चाहिए। घर के मुख्य द्वार की तरफ दाईं तरफ स्वास्तिक और बाईं तरफ ओम का निशान जरूर बनाना चाहिए। घर में कभी भी जाले ना लगने दें, अन्यथा घर में राहु का प्रभाव बढ़ेगा। शाम के समय में सोना नहीं चाहिए। रात्रि में सोने से पहले अपने इष्ट देव का स्मरण करके ही शयन करें। घर के मध्य भाग में, घर का जो सेंटर पॉइंट होता है जिसे ब्रह्मस्थान वास्तु में कहते हैं, इस स्थान में कभी कोई गंदगी नहीं होनी चाहिए। वहाँ जूठे बर्तन ना रखे जाते हों, वहाँ कोई टॉयलेट ना हो, वहाँ बच्चे वगैरह पेशाब वगैरह ना करते हों, इस बात का ध्यान आपको रखना चाहिए। उस जगह को जितना साफ सुथरा करके रखेंगे, वास्तु देवता की कृपा आपको और आपके परिवार के लोगों को उतनी ज़्यादा मिलेगी। तो मित्रों, ये छोटे-छोटे सुझाव थे। अगर कोई व्यक्ति, इसमें कोई बहुत बड़ा खर्च नहीं है, कोई तोड़फोड़ की बात नहीं है, ये छोटे-छोटे 13-14 सुझाव थे। अगर आप इनको मान करके इनका पालन अपने परिवार में करते हैं तो किसी भी प्रकार की गृह क्लेश की स्थिति, अशांति की स्थिति, दुख दारिद्र की स्थिति होती है तो उससे आपको मुक्ति मिलने लगती है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि ये छोटे-छोटे उपाय जो आपको मेरे YouTube चैनल से मिलते हैं ये बेहद पसंद आते होंगे। आप सभी से आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। जय महाकाल।
मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।